हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपसे डिस्कस करने आया हूँ ccs university का B.Com का VIVA होगा या नहीं, जो कि आपने थंबनेल पर भी देखा है। तो बेटा इसके संदर्भ में मैं ccs university का नोटिफिकेशन लेके आया हूँ, जो कि यूनिवर्सिटी ने अपनी वेबसाइट पर 2 मार्च 2020 को अपडेट किया था और उसके अंदर साफ-साफ कहा था आपको, मैं डायरेक्ट मुद्दे पर आता हूँ, क्या कह रहा था यूनिवर्सिटी ने कहा था कि वाणिज्य और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन सकाय की बोर्ड ऑफ स्टडी की बैठक जो कि 7/6/2019 में हुई थी, उसमें लिए गए निर्णय के अंश निम्न प्रकार हैं। क्या कह रहे थे? Viva voce exam of BCom third year regular और private to be abolished from the academic session 2019-20। के B.Com थर्ड ईयर चाहे वो रेगुलर स्टूडेंट हो चाहे वो प्राइवेट स्टूडेंट हो, दो दो हज़ार उन्नीस बीस सेशन से वहाँ से क्या कर दिए गए हैं, समाप्त कर दिए गए हैं, abolished from the academic session. Academic session 19-20 से समाप्त कर दिया गया है B.Com फाइनल ईयर का वाइवा वोस। और दूसरा पॉइंट वहाँ पर दिया गया था B.Com कोर्स से, in BCom course the viva voce examination of physical education is to be abolished from the academic session 19-20। B.Com course से फिजिकल एजुकेशन का वाइवा वोस जो है वो भी एकेडमिक सेशन 19-20 से समाप्त कर दिया गया है। और साथ ही साथ यह भी कहा था उन्होंने, It is further resolved that the marks of written examination of physical education paper is to be increased from 50 to 100. B.Com class से फिजिकल एजुकेशन का वाइवा वोस समाप्त कर दिया गया है एकेडमिक सेशन 2019-20 से और आगे के वर्षों के लिए एंड ऑनवर्ड परमानेंट समाप्त कर दिया गया है। तथा जो आपका फिजिकल एजुकेशन का जो पहले पेपर होता था 50 नंबर का और 50 नंबर का वाइवा वोस होता था, अब वो समाप्त करके वाइवा वोस को 50 नंबर की जगह डायरेक्ट 100 नंबर का आपका पेपर हो जाएगा। तो बेटा अब इस नोटिफिकेशन से आपको कंफर्म हो जाना चाहिए कि ccs university का B.Com कोर्स से वाइवा वोस समाप्त हो चुका है। अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इधर उधर नहीं भटकना है। ये आपका नोटिफिकेशन है 2 मार्च 2020 का, सीसीएस की साइट पर आपको प्रीवियस नोटिफिकेशन में देखने को मिल जाएगा। बस यही छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी।